है लो फ्रेंट सौगत आपके ही चैनल फेंटेसी डॉक्टर में एक बर फिट से जो मैंच हम इस वीडियो में कवर करने जा रहे हैं वो नेवाला याँ पे गयाने वर्सिस आपको मैंच की वीडियो विडियो इंपॉर्टेंट रहेगी आपको मैं एकुल लेख करके बताने डॉक्टर आपको स्क्रीन पर नाम लिखा वह दिखाई दे रहा होगा सेम नेम से हमारे टेलिग्राम चैनल अवे लेवल है पर आपको हमारे टेलिग्राम के जो रियल और ओरिजनल चैनल है उससे कैसे जुड़ना है आपको करना कियाएगी वीडियो के नीचे जहां comment करते हो वहां आपको हमारे टेलिग्राम चैनल का link मिल जाएगा सबसे उपर blue color का link होगा जैसी उस पर click करोगे टेलिग्राम चैनल open हो जाएगा देन उसको आपको join कर लेना तो ध्यान रखना अगर आपको हमारे टेलिग्राम के सही और original वाले चैनल के साथ जुड़ना है तो आपको link का ही use करना पड़ेगा जो आपको वीडियो के नीचे comment में दिया हुआ है और दूसरी important बात यह है कि टेलिग्राम से ध्यान से जुड़ देखो एब मेरे recording जो by की fix रहा सकते है मैं उसकोड़ी लेस ही कम by करना वह यह है इसको वीडियो के एक्स्प्रेंड करूंगा तो अभी इसको फिलाल वीडियो के कैंड में explain करूंगा बाकि जुनको नहीं पता जुनको नहीं पता by की fix होती क्या तो ओपर यहां पर आपको white करता हूं है बात कि जाहें आपे जो चार्ड गर्य अर्ट जिते और दो अधीं के बारे बात की जाहें है बात कि जाहें तो यह वर्नर पार्क बेसट बसेट्ट सेंट जो रहने वाली वह यह इन आप पो तोड़ा टीजे से कौन से बॉलर के अगेंश्ट के अगेंश्ट कौन से प्लेयर को लगा सकती है तो वन वन बाई बात करते हो आपको अपनिंग करते हो नजर आएगा विकट की पिंग करेगा टीम के लिए छे मैच इसमें आपे 145 अभी तक बनाए इसने इस टॉर्णामेंट में विकट इसके अगेंश्ट कौन से प्लेयर को यूज कर सकते है टीम बॉलर को इमरान ताहिर और जी मोटी क्योंकि आपको पता है कि विद्धा स्पिन इनकी बाल भार होते हो जाएगी तो कहीं न कहीं ताकि उनको स्ट्रगल करें और वहां पर एक आदा विकट निकाले तो जी मोटी और इमरान ताहिर दोनों को मतलब लगा सकते है किसी को भी एंदर फ्लेचर के अगेश्ट पावर प्ले में 6 मैच में 145 में ना चुका विकट कीपर है कैचिंग स्टंपिं का पॉइंट को ओपन करेगा एंदर फ्लेचर बाकि हैं फैब दू प्लैसी के बारे में तो 6 मैच इसम अने 120 अंके असपाद ही खेली तो उतने अच्छे फॉप में नहीं है तो तो इक अच्छे वागी जो फाउंच इनिंसे उसमें कुछ परफॉर्मेंस करी नहीं है अब इपनी प्राइम फॉर्म में नहीं है बट एक मैच में लगा चुका है तो इसलिए टिम से मिस नहीं कर स में अदंग कर सकते हैं इसनी अधाय करिए और ये हम पर शलिडा हम दिलीफ कर रहा है यह है यह यहां पर है यहां पर आफीज की द्रॉनल्जेट और आफीर इसके चेर मुहा नियंग निया है अच्छे लनाका चले बनाने वाला सबको सप्राइस कर और अभी तक टवर्नमेंट सबसे रण मेरने वाला प्लेश वालियर साथ यह बॉलिंग में दो से 4 ओवर करेगा मैंने लिखा भी वह कितने ओवर कर सकता है दो यह चार ओवर के बीच में कर सकता है बैटिंग से बी कांटिबुट करेगा बॉलिंग से भी राइट हैंड बन सकता है ते तZe तेम उर्यस आ परोग को अरप्र कर सकते में यहां पर है सामित Pate levelů संब्हेंड बुमाट को ायट सबस्केर दोड़ा आ सकता है बाकि यहां पर बात करें आते हैं आपर टिम डेविट्स जो अच्छी फॉर्म में तो था स्टार्टिंग कुछ मैच है बाकि अभी तक ओके रहा है और अभी रिसेट में इसको RCB ने भी खरीद है सारे राइट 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 र नहीं रहेगा वहवाभ रियास तीन से चार ओवर करते हो नजर आएगा इंपोर्टन बन जाता है क्योंकि अच्छी और कर वगरा मारता है और थोड़ी बड़ बैटिंग भी कर लेता है बात करें तो कैसरिक विल्यम पांच मैंच में नोव विकेट तो कहीं ना कभी इंपोर्टन बनता है यह दैथ ओवर 15-20 और के बीच में के लिए कैसरिक विल्यम वहाभरी आज बालिंग कर सकते हैं जहां विकेट मिलने के चांस हाई होते 15-20 और के बीच में बाकि रखीम कॉनवेल जो कि ओपरिंग करता है बट अभी टीम ने भाहर बिठा रहा है तो बहुत बहुत बैटर रहा है इनके लिए रखीम कॉनवेल अगर 15-20 बाल भी खेल तो आफ संचुरी मार सकता है प्लस ब तिन में के चांस Do come to the in-tigaling team में करी चांसलोरियम की साथ सबसे बैस्ट ओफ्षन है बैस्ट इस बढूर्न आपने लिए इतने इतने इस इतने इतन इतने इस पर बाल रहें में करें बात करें तो एक दो तीन चार नहीं चार अभी इस समीद पिड पील को अच्छा रोल नह यह त्कश्राहिं टाने भी घ्रते, मियक्त फेंद कहते हैं रहे स्लीन ग्रीते म्हीं आ पार इनके ब्रेंट इनके लिगोग रहे से भीकते हैं मिन सब्सक्राइब जारे ने ब्रेंड अर। ऑन को अधिर हात्व प्र मैंचे लोग रहे हैं बागी King को स्टार्टिंग के एक मैच, दो मैच इसमें उपन कर आया है, तो यह फ्लॉप रहा, उसके बाद नीचे मिडलोडर पे कर आया है, तो उतना बैटिंग का चांस मिला नहीं, फिर लास्ट वले मैच उपन कर आया है, तो फिर फ्लॉप रहा, तो कही नहीं कहीं ब्रें चेस के लेफ-टन बैट्समन को इसके अगेंस्ट प्रोष यंद 6 को टीम लगा सकती है, तो आश्ट चेस का अच्छा चांस में लेफ-टन के बैट्समन को विकेट लेने में जैसे चंदरपौलहिम नहीं अट्र राट ताइम बालिंग कर लेजा है, इस फिंग बालिंग रॉल्स और या फिर पटेल को यूज करना चाहे तो कर सकती है और स्पिन बॉलिंग करेंगा दो से चार ओर प्लास बैटिंग करेंगा वाइस कि अच्छे पिक बनेगा अब मुझा दपीजाफ के लिए अभी फॉर्म में भी ठीक थाक है बागी बात करें हिट माय है साथ मैच में 149 बना पाया और I think 250 लगा चुका है बट कंसिस्टन यह किसी मैच में चलता है किसी में नहीं चलता इसके लिए टीम रॉस्टन चेस को यूज कर सकती है तो कहीन है कि रॉस्टन चेथ अपके लिए के लिए के लिए बैट सिंगे सभी फॉर्म में प्लस बॉलिंग से भी अपर पूरन भी ठीक ठाक टच में 30-40 करके आता है बड़ी नहीं खिल रहा है बाकि मलिक को तो टीम बता ही वेश्टी कर रही है क्योंकि फॉर्म में अच्छी नदर नहीं आ रहा और अभी तक कुछ खास प्रफॉर्मेंस करी नहीं है बाकि ओड़ीन इसा उप्षिन है इस पर किसी का ध्यान रहते नहीं बट कंसिश्टन लिए हर मैचे परफॉर्म कर रहा है दो से तीन ओवर एक्सपेक्टेट आसकता है अभी तक साथ मैच में 8 विकिट ले चुका और बैटिंग से 25 तीसन भी हिटिंग से करके चले जाता है तो कहीं नगा इंपोर्टन बन जाता है औल राउंटर का पॉइंट विकिट टेकर अभी तक टोर्णमेंट है पांच मैच तो इसलिए कहीं मुझे लगता है इंपोर्टन बनेगा इस साल तीन से चार मैचेस में चार चार विकिट लिया थे उसी दंपेस को टीम में मौका मिल रहे हैं तो ग्रेंड लिक में ट्राय कर सकते हो आपको मैंने बताया है इसके अगेंस्ट यूस कर सकते है तो ग्रेंड ल मौलिक में ट्राय कर सकते हैं दस विकिट ले चुका साथ मैचेस में अब दैथोवर्स में यहां पर 15-20 ओर के बीच पर रॉमारी शिफर्ड ओशेन थोमस और जी मोटी आपको बालिंग करते वे नजर आ सकते हैं लास्ट में क्योंकि नोंने बालिंग करी थी बाकी यहां प बाकी यह बहार बैठे हुए इंपॉर्टन प्लेयर के बारे बात करें तो मेरा गॉर्डिंग हेम राज है हफीज है हिटमा है पूरण है ओडेन समित है और मारी शिफर्ड और ताहिर है तो यह शेता साथ प्लेयरं के इंपॉर्टन बन जाते हैं तो फिलाल मैंने यह टीम क तो क्रेट का इशू आएगा यह मैंने फ्लेचर को लेगा कि फ्लेचर ओबनिंग करेगा तो ध्यान रिखने अली बात है कि फ्लेचर ओपन कर रहा है तो कहीं न गई है फ्लेचर को रन पूटे 120 बाल खेलने का मौका मेला प्लावी कर रहा है बाकी पूरन को आप ग्रेंड क्रेट तो थोड़ा बैटिंग ओंडर नीचे बाकी यह पर ड्यूप्लैसि आप के साथ गया हूं यह पर मैं डेइवीड था यह हं यह पर हेमराश के साथ आपकर क्रेट अविलेवल हो तो यहां पर टिम डेइवेट इसो आ आपकर किसी आएप इसे आप एप गेलते हो जहा कि और कोई बैटिंग सेक्षिन में इंपॉर्टन प्लेयर हमाले रहे हैं कि आप ग्रेंड लिग में ट्राइट है कि इसी का ध्यान है निए बारा परसंस पंदरा परसंस सेलेक्षिन रेट है यहां पर हफीज को रखा है यहां पर मैंने ओडियन समित को रखा आपके पास ऑप्षिन बनता है ग्रेंड लीग के लिए जी मोटी और के पॉल से अगर टीम चार और करा दीजिए अगर तो यहां पर तक दे रही है तो इसलिए इतना सेफ ऑप्षिन मानूंगा निए स्मॉल क्रेट का इस्यू नहीं आ रहा है वहां पर आपको करना क्या है जे रॉयल्स की जगा लेना है वहां ब्रियाज और यहां पर आपको लेना है शिम्रॉन हित्मर आपको दायता हूं ठीक है फिलहल मैंने आपको यह टीम बना के दे दी है आपको मैंने जे रॉयल्स ले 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 मेरी temporary team ने एक बारे अगर बारे तो यह रहने वाली है तो यह रहने वाली है बाकि जो final team होगी वा अफटर-टॉस अगर मैं आट गया तो telegram पर दे दूंगा अधर आप इस टीम के साथ जा सकते और आपको options दे दिये कि क्या से प्लेर को कहाँ पिक करना है बाकी फिलाल मेरी यह टीम रहेगी बाकी बाकी टेलिग्रम कैसे जॉइन करना आपको वीडियो के नीचे जहां कमेंट करते हो आपको टेलिग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा सबसे उपर ब्लीव किलर का लिंक होगा जैसी इस पर क्लिक करो कि टेलिग्रम चैनल ओपन हो जाएगा देन उसको जॉइन कर लेना है तो ध्यान अगरे टेलिग्रम से जुड़ने का सिर्फ एक ही तरीका लिंक के थूरू ध्यान से जॉइन करना है टेलिग्रम को बागी भाई के पिक्स मैं लैस रख रहा हूं क्योंकि आपको पता है कि तोड़े इन में मैच इस अनेश्पेक्टिड वी पर फर्म कर रहे तो कहीं नहीं कहीं शीफर्ड को अब चाहो तो भाई कर सकते हो तो अब गम बाई करना और 38 में वेलेवल है क्योंकि तक हर मैच वे तीन विकेट ले रहा है प्लस बैटिंग से पांथ देसरन भी करके जा रहा है तो आपके लिए कहीं नहीं कहीं अच्छी पिक बन सकता है दूसरे बहाबरी आज दो विकेट निकालते प्रोफिट देसकता है और बहुत ज्यादा और कम बाई करना चाहते है हफीज हो कर सकते हो बट हफीज है कि कभी मैच इसमें एक आदा ही ओवर करता है कभी तीन करता है बैटिंग से पंदरा बीस पच्चीस तीस करके दे सकता है तो में मेरा फोकस रहा है मार्यू शेफर्ड में नंबर नंबर टू पर यहां पर रहा देन और घंटी दबाना ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन और मैसेज आपको सबसे पहले है जब भी वीडियो अप्लोड करूँ दोस्तों और फ्रेंट के साथ जरूर शेयर कर सकते हो कमेंट में कोई भी कोई पूछन पूछो में रिपलाइ करूंगा जब भी रीड करूं